नमस्कार, Capital TV का खास शो महाराष्ट्र फाइल्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। महाराष्ट्र के सीएम Eknath Shinde Uddhav Thackeray को एक और बड़ा झटका देने की तैयारी में है। ये ऐसा झटका होगा जिसे Uddhav Thackeray पचा नहीं पाएंगे। ऐसे ही परेशान है Uddhav Thackeray, उनके हाथ में कुछ बचा नहीं है। पार्टी को मजबूत करने के लिए नई नई रणनीति भी बना रहे हैं, क्योंकि ना उनके पास विधायक है ना ही सांसद। खबर सामने आई है कि एकनाथ शिंदे मुंबई के दादर में shiv sena भवन खोलने जा रहे हैं और जल्द ही इसका ऐलान भी करेंगे। तो नया shiv sena भवन उद्धव के लिए कितना बड़ा झटका होगा, दादर में ही क्यों शिंदे ने सोचा shiv sena भवन बनाने का? और एक अहम सवाल कि पिछले पांच दशकों से शिवसैनिकों के न्याय भवन के रूप में बाला साहब के shiv sena भवन पर शिंदे ने क्यों अपना दावा नहीं किया? आज इसी अहम सवाल पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
एकनाथ शिंदे जो नए shiv sena भवन की ऐलान करने वाले, उससे Uddhav Thackeray को कितना बड़ा झटका लगेगा?
देखिए, ये Uddhav Thackeray के लिए एक बड़ा झटके की तरह है, क्योंकि जिस तरीके से Uddhav Thackeray और एकनाथ शिंदे के बीच विवाद चला और विवाद वैचारिक चला, उसके बाद पार्टी के अंदर फूट पड़े। पहला विवाद जो था विचारों को लेकर था, क्योंकि एकनाथ शिंदे ने उनके ऊपर इसी बात के लिए आरोप लगाया था कि आप अपने वैचारिक जो एजेंडा आपका रहा है, जो विचारधारा रही है, पार्टी की जो विचारधारा रही है, उससे समझौता कर रहे हैं, पल, पलट रहे हैं। जो बाला साहब ठाकरे ने जिस विचारधारा के आधार पर पार्टी बनाई थी उससे आप अलग हो गए हैं और एनसीपी कांग्रेस के साथ मिलकर अपने आप को सो कॉल्ड सेकुलर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो उस जंग में एकनाथ शिंदे की जीत हुई, Uddhav Thackeray हार गए। विधायक भी उनके साथ ज़्यादा हैं, उसके साथ साथ सांसद भी ज़्यादा हैं और कार्यकर्ता भी अब एकनाथ शिंदे के साथ ही ज़्यादा दिख रहे हैं। तो अब उसके बाद पार्टी के लिए जंग जारी है, चुनाव आयोग में उसकी सुनवाई चल रही है और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हुए हैं Uddhav Thackeray. तो यानी लगभग ये मान कर चलें कि पार्टी पर कब्जा के लिए जो असली shiv sena है उसके लिए किसके पास अधिकार होगा उसका, उसमें थोड़ा वक्त लगने वाला है और थोड़ा वक्त ये कितने समय का होगा ये तय नहीं किया जा सकता, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी अभी इस बात की सुनवाई कर रही है कि इसको बड़े बेंच में ट्रांसफर किया जाए कि नहीं। अगर पांच जजों के बेंच में ट्रांसफर किया जाएगा तो फिर वहां सुनवाई होगी, लंबे तारीख पड़ेगी, उसके बाद ये लंबा समय लगने वाला है। अब एकनाथ शिंदे सीएम बन चुके हैं, अब उसके बाद जो पुराना shiv sena भवन है, बाला साहब ठाकरे दोनों के हैं। बाला साहब ठाकरे की तस्वीर वहां पर है और बाला साहब ठाकरे की दादर में ही समाधि भी है, शिवाजी पार्क भी दादर में ही है। तो ऐसे में जगह के लिए तो कोई कंफ्यूजन नहीं था।
जानबूझ के दादर चुना गया मतलब।
बिल्कुल, अगर जगह के लिए बात करें तो वो कोई कंफ्यूजन नहीं है, ये पूरे मुंबई के मध्य में पड़ता है, बीच में पड़ता है। और उसके साथ साथ सबसे बड़ी बात यह है कि करीब करीब अगर देखा जाए तो 60 साल, 50-60 साल से वहाँ पर आसपास के चीज़ों में shiv sena बसी हुई है। अगर 1960 में shiv sena बनी, उसके बाद धीरे धीरे 1966 में कहा जाता है कि वो shiv sena भवन बाला साहब ठाकरे ने बनाई थी। धीरे धीरे वो और डेवलप हुआ और बड़ा हुआ और लोगों का आना जाना शुरू हुआ। shiv sena के लिए वो एक मंदिर की तरह है। तो दादर उनकी यादों से जुड़ा हुआ है। shiv sena के लोग दादर को ही जानते हैं कि shiv sena का अड्डा, जगह, वहाँ रुकने की व्यवस्था, मिलने की व्यवस्था, न्याय मांगने के लिए जो पार्टी प्रमुख हैं उनके पास या फिर सरकार में अगर हैं तो सरकार के पास जाने के लिए वही जगह है। तो इसलिए दादर को चुना गया कि अगर जब तक कि ये विवाद खत्म नहीं होता है, 2 साल, 1 साल, 3 साल हो सकता है, ज़्यादा समय लगे, हो सकता है कि ये नया shiv sena भवन बनने में भी समय लगे, लेकिन फिर भी ऐलान करना सुकून देने के लिए ज़रूरी है कि वहाँ पर अगर प्लॉट देख लिया जाएगा, उसके बाद उसको शुरुआत हो जाएगी, तो जो पूरे महाराष्ट्र से शिव सैनिक शिंदे से मिलने आएंगे या शिंदे के जो गुट है उनके समर्थक होंगे, तो वो यहाँ पर आके shiv sena भवन में रुकेंगे। shiv sena भवन के जो नए भवन होंगे वहाँ पर आएंगे। अब पुराने भवन की जहाँ तक बात है तो अभी तक Uddhav Thackeray ने पूरी तरह छोड़ा नहीं है, उनका मोह छूटा नहीं है, और इसलिए पुराना shiv sena भवन में अगर शिंदे के गुट के लोग, उनके समर्थक भी जाएंगे, Uddhav Thackeray के समर्थक भी जाएंगे, तो विवाद बढ़ सकता है।
जी, अब नए पुराना को लेकर ही अब बातचीत और चर्चा चल रही है। पुराना हो जाएगा shiv sena भवन, ये भी Uddhav Thackeray के लिए बड़ा झटका होगा। लेकिन एक अहम सवाल है कि जो पुराना shiv sena भवन है, बाला साहब ठाकरे के वक्त का जो shiv sena भवन है, उसमें शिंदे ने अपनी दावेदारी क्यों नहीं पेश की?
बिल्कुल दावेदारी उसमें पेश नहीं की जाएगी, दावेदारी तो अपने आप हो जाएगी। जिस समय अगर shiv sena की लड़ाई खत्म हो जाएगी, यानी कि असली shiv sena कौन है वो अगर किसी को मिल जाएगा, अगर शिंदे के पास ही shiv sena, असली shiv sena रहेगी, symbol उनके पास रहेगा, तो फिर उसके ऊपर दावेदारी की जाएगी कि पार्टी का जो मुख्यालय है वो हमारा है।
वो हमारा है, जी।
उसके बाद सरकारी कार्यालय भी है, वो हमारा है। लेकिन जब तक ये विवाद खत्म नहीं होता तब तक क्या इंतजार किया जा सकता है? क्या Uddhav Thackeray और एकनाथ शिंदे के जो समर्थक हैं वो shiv sena भवन में एक साथ पहुंचे और विवाद ज़्यादा गहरा हो जाए, हंगामा हो जाए, झगड़ा हो जाए, तो इसकी जिम्मेदारी दोनों के ऊपर होगी। तो उस तरह के विवाद को क्यों एक तरह से इनवाइट किया जाए, इसके लिए एकनाथ शिंदे ने ये सोचा कि पहले ही हम इस बात के लिए तैयारी कर देते हैं और उसके बाद धीरे-धीरे उसके लिए अगर प्लॉटिंग हो जाएगी और उस प्लॉटिंग के बाद वहाँ पर निर्माण का कार्य होगा, तब तक टेम्प्रोरी तरीके से रहने खाने रुकने की व्यवस्था वहाँ पर की जाएगी, क्योंकि ज़मीन जब मिल जाएगी उसके पास और उसके बाद ये निर्धारित हो जाएगा कि इस क्षेत्र में बनना है तो टेम्प्रोरी व्यवस्था भी की जाएगी। क्योंकि जो भी एकनाथ शिंदे गुट के कुछ लोगों का कहना है, कुछ विधायक हैं, वो उनका कहना है कि अब शिवसेना दो धड़ों में बट गई है, Uddhav Thackeray से ज़्यादा हमारे पास शिवसैनिक हैं, हमारे समर्थक हैं। और ये सिर्फ मुंबई की बात नहीं है, दूर दराज के इलाके से, मराठवाड़ा से विदर्भ तक के लोग आते हैं, एकनाथ शिंदे साहब से मिलने के लिए आते हैं, अपने मुख्यमंत्री से फरियाद सुनाने के लिए आते हैं। तो ऐसे स्थिति में उनके लिए भी कुछ व्यवस्था की जानी चाहिए जहां पर वो कुछ समय के लिए ठहर सके, वहां पर जाके उनको लगे कि हम यहां पर जब आए हैं तो हमारे लिए हमारे नेता ने कुछ व्यवस्थाएं की है। तो इसके लिए एक टेम्प्रोरी व्यवस्था की जा रही है और उस टेम्प्रोरी को परमानेंट तब होगा जबकि शिवसेना का ये पूरा विवाद खत्म होगा। अगर शिवसेना को दोनों गुटों को अलग-अलग सिंबल मिल गया, किसी का अधिकार अगर उसके ऊपर हुआ, तो उसके बाद ये तय होगा कि पुराना जो शिवसेना का अभी भवन है, ऐसे शिवसेना के भवन को थोड़ा चेंज तो Uddhav Thackeray ने कर ही दिया है। जहां पर बाला साहब की तस्वीर है वहां पर बीच-बीच में सोनिया गांधी की तस्वीर भी आसपास में दिखाई पड़ती थी। जब इन लोगों ने अलायंस किया एनसीपी और कांग्रेस के साथ, उसके बाद कांग्रेस के नेता, एनसीपी के नेताओं के तस्वीर भी वहां पर दिखाई पड़ती थी जब इन लोगों की बैठकें होती थी। जब ये लोग कांग्रेस, एनसीपी और Uddhav Thackeray की जो अभी गुट हैं, या फिर उस समय तो शिवसेना की ही बात कर सकते हैं, इनके समय में जो कांग्रेस से नफरत किया करते थे बाला साहब ठाकरे, उसके नेता की तस्वीर वहां पर दिखाई पड़ती है। तो वो शिवसेना का जो पुराना भवन है बाला साहब ठाकरे के नाम पर है, वो शिवसेना भवन तो ऐसे भी अपनी पुरानी परंपराओं से मुंह मोड़ चुका है Uddhav Thackeray के कारण। तो ऐसी स्थिति में शिवसेना का नया भवन बनाने की जो घोषणा करने वाले हैं एकनाथ शिंदे, अब लगभग ये तय है कि कुछ समय में वो घोषणा करेंगे और उसके बाद नए शिवसेना भवन की तैयारी भी शुरू हो जाएगी। ये Uddhav Thackeray के लिए एक संकेत है कि अगर दादर में ही शिवाजी पार्क में उनकी भी रैली हो सकती है। उनके जो बाला साहब ठाकरे हैं उनकी याद वहां से जुड़ी है, तो उनके पास Uddhav Thackeray भी जाएंगे उनकी समाधि पे, और एकनाथ शिंदे के लोग भी जाएंगे, क्योंकि वो लोग रुकने वाले नहीं हैं। विचारधारा के इस लड़ाई में बाला साहब ठाकरे किनके साथ होंगे ये तय होना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि बाला साहब ठाकरे की विरासत Uddhav Thackeray संभाल के नहीं रख पाए हैं। और अभी जब मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ तो एकनाथ शिंदे के जो नौ विधायक शपथ ग्रहण लिए, नौ मंत्री बनाए गए, वो सारे के सारे बाला साहब ठाकरे के समाधि पर फूल चढ़ाने के लिए, पुष्प अर्पित करने के लिए गए, उनसे आशीर्वाद लेने के लिए गए। ये Uddhav Thackeray की सिर्फ ऐसा नहीं है कि प्रॉपर्टी है उनकी विचारधारा, ये उसी तरह की है जैसे गांधी की बात की जाती है। अगर गांधी के बच्चे जो भी हैं, राजमोहन गांधी, गोपाल कृष्ण गांधी, अलग-अलग पार्टियों में चले जाएंगे तो वो उनकी दावेदारी नहीं होगी। गांधी की दावेदारी उनके विचारधारा के आधार पर की जाती है। और जिस तरह से नेहरू परिवार ने गांधी परिवार के ऊपर कब्जा कर लिया, ये विचारधारा का दिखावा करके भी, लेकिन कब्जा तो उन्हीं का है, गांधी सरनेम तो उन्हीं का है। लेकिन यहाँ पर जो बात विचारधारा की हो रही है तो बाला साहब ठाकरे को एकनाथ शिंदे छोड़ने वाले नहीं हैं, क्योंकि उन्होंने पार्टी से जो बगावत की थी Uddhav Thackeray से, बेसिकली shiv sena से नहीं, Uddhav Thackeray से बगावत जो की है, उस बगावत के पीछे बाला साहब ठाकरे का ही विचार देखने को मिला है और उसी के आधार पर वो आगे बढ़े हैं। तो अब नए shiv sena भवन से Uddhav Thackeray की परेशानी धीरे-धीरे और भी बढ़ेगी और हो सकता है कि उनके करीबी कुछ और नेता, कार्यकर्ता जो अभी तक shiv sena भवन में बैठते हैं पुराने वाले में, वो फिर से नए वाले के पास जाकर बैठना शुरू करें और धीरे-धीरे Uddhav Thackeray अलग-थलग अकेले पड़ जाएं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत।
धन्यवाद।
तो एकनाथ शिंदे ने बड़ा फैसला लिया है जिसका ऐलान भी वो जल्द कर देंगे। मुंबई के दादर में ही एक और shiv sena भवन खोलने की तैयारी कर रहे हैं शिंदे, जो काफी विशालकाय shiv sena भवन होगा। मुंबई के मध्य भाग में स्थित है दादर, जो लोगों के लिए काफी आसान भी होगा। लोग आसानी से आकर अपनी परेशानी साझा कर पाएंगे। शिंदे के इस बड़े ऐलान पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।